नमस्कार दोस्तों, मैं durgeshwar kaiwart आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे अपने YouTube channel online CGPSC में। आज का टॉपिक है भारतीय संविधान में महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान, अर्थात भारतीय संविधान में महिलाओं को प्राप्त सुरक्षा के बारे में आज हम जानेंगे। आपको पता ही होगा कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सभी के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय देने की बात कही गई है। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्राप्त करने की बात कही गई है। प्रतिष्ठा और अवसर की समता की बात कही गई है। व्यक्ति की गरिमा सुनिश्चित करने की बात कही गई है। इसी के अंतर्गत महिलाओं के लिए कौन-कौन से विशेष प्रावधान हैं उसको आज हम जानेंगे। देखिए, भारतीय संविधान के जो फंडामेंटल राइट हैं, मूल अधिकार हैं, उसके अनुच्छेद 14 में देखिए, अनुच्छेद 14 कहता है विधि के समान समता, अर्थात विधि के समक्ष सभी समान हैं और सभी को समान संरक्षण दिया गया है। इसके अंतर्गत महिलाओं को भी पुरुष के समान अधिकार की बात कही गई है। अनुच्छेद 15 का 1 कहता है कि राज्य अपने नागरिकों के मध्य धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर किसी भी प्रकार का भेद नहीं करेगी। ओके, यहाँ पर लिंग के आधार पर विभेद न करने की बात कही गई है। वहीं अनुच्छेद 15(3) की बात करें तो अनुच्छेद 15 में विद्यमान कोई भी उपबंध राज्य को स्त्रियों व बालकों के लिए विशेष प्रावधान करने से नहीं रोकेगा, अर्थात स्त्री और बालकों के लिए संविधान जो है विशेष प्रावधान यहाँ पर कर सकता है। ओके, अब चलिए जानते हैं अनुच्छेद 16 के बारे में, जो लोक सेवाओं में अवसर की समता की बात करती है। अर्थात अनुच्छेद 16 के तहत रोजगार या किसी राज्य के किसी कार्यालय में नियुक्ति के संदर्भ में सभी नागरिकों को अवसर की समानता दिया जाएगा। अर्थात यहाँ भी महिलाओं को अवसर की समानता दिलाने की बात करता है। ओके, अब चलिए देखते हैं अनुच्छेद 23 क्या कहता है। अनुच्छेद 23 बलात्, बेगार या दुर्व्यवहार की मनाही की कही गई है। अर्थात अनुच्छेद 23 के अंतर्गत जो है महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार या बलात्श्रम नहीं किया जाएगा, उनका निषेध करने की बात करती है। अनुच्छेद 19 स्वतंत्रता के अधिकार की बात करता है, अर्थात महिलाओं को भी स्वतंत्रता का अधिकार है। ओके, तो ये है मूल अधिकारों में जो महिलाओं को विशेष प्रावधान है उसके बारे में। अब चलिए जानते हैं नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत कौन कौन से विशेष प्रावधान महिलाओं के लिए हैं। तो अनुच्छेद 39 अ देखिए, इसमें समान आजीविका के अवसर की बात करता है। ओके, अर्थात अनुच्छेद 39 के क के तहत जीविकोपार्जन के पर्याप्त साधन के लिए पुरुष एवं स्त्री को समान अधिकार दिए जाने का उल्लेख करता है। इसके अतिरिक्त 39 में भी डी देखें या इसको घ बोल सकते हो, 39 घ, इसमें पुरुष एवं स्त्री को समान कार्य के लिए समान वेतन देने की बात करता है। अर्थात महिला और पुरुष को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाना सुनिश्चित करता है। वहीं अनुच्छेद 42 काम की न्यायसंगत और मानवोचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता का उपबंध का प्रावधान करता है। अर्थात अनुच्छेद 42 जो है महिलाओं के लिए जो प्रसूति सहायता हेतु उपबंध करने की बात यहाँ पर करता है। अनुच्छेद 46 देखिए, अनुच्छेद 46 क्या बोलता है कि जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति हैं तथा समाज के जो कमजोर वर्ग हैं उनके शैक्षणिक एवं आर्थिक हितों को प्रोत्साहन करने की बात करता है। ओके, सामाजिक अन्याय एवं शोषण से सुरक्षा की बात करता है अनुच्छेद 46। तो महिलाओं की शैक्षणिक व आर्थिक हितों को प्रोत्साहित करने की बात इसमें कहा गया है। अब चलिए जानते हैं कि मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत महिलाओं को कौन-कौन से विशेष प्रावधान हैं। तो देखिए, अनुच्छेद 51 का कहता है कि महिलाओं के सम्मान के विरुद्ध जारी प्रथाओं का त्याग करें। वैसी प्रथाएं जो महिलाओं की गरिमा, उनके सम्मान के विरुद्ध अभी भी हैं वर्तमान में, वैसी प्रथाओं का हमें त्याग करना चाहिए। यह प्रावधान संविधान में किया गया है। वहीं अनुच्छेद 243 डी की बात करें तो 243 डी पंचायती राज जो अधिनियम है उसमें जो है पंचायत में 1/3 स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित करने का प्रावधान यहाँ पर किया गया है संविधान में। आपको मैं ध्यान दिला दूं कि छत्तीसगढ़ जो पंचायती राज अधिनियम है उसमें महिलाओं को 50% जो है स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित है। वहीं 243 न की बात किया जाए, ठीक, इसमें जो नगरीय निकाय है उसमें भी महिलाओं के लिए जो है आरक्षण की बात किया गया है। 1/3 पद इसमें भी महिलाओं के लिए आरक्षित होगा। ओके, तो ये है आपका महिलाओं के लिए विशेष उपबंध। I hope आपको मेंस में काम आएगा। तो ये जो महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान है इसको आप CGPSC mains के पेपर 7 में भी है, ऐसे में भी यूज कर सकते हो, या कहीं पर भी जहां आप महिलाओं के बारे में लिख रहे हैं वहां पर इन आर्टिकल का उपयोग करके वैल्यू एडिशन कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और हाँ, यदि आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम से संबंधित इसी प्रकार के वीडियो मैं लाता रहूँगा। यदि आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो फेसबुक, Instagram और Telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much, thanks for listening, धन्यवाद।